नवरात्रा शक्ति का पर्व माना जाता है। इन दिनों मा दुरुगा के नो अलगलग रूपों की पूजा कर उनसे मन वांचित कामना की इच्छा पूरी की जा सकती है। नवरात्रों में प्रतम दिन मा शैल-पुत्री की पूझा की जाती है यह मा पार्वती का ही अवतार है दक्ष के यग्ड में भगवान शिव का अपमान होने के बाद सती योगागनी में बस्नु हो गई थी जिसके बाद उन्होंने हिमाले के घर पार्वती की रूप में जन्म लिया पार्वत की पुत्री होने कारण उन्हें शैल पुत्री कहा जाता है शैल पुत्री अपने भक्त के लिए मा की करूना, दया और स्ने का सागर है इनका आशिरवाद भक्त सादक को सर्व शक्तिमान बना देता है उस सादक को अन्य किसी की साहिता की आवश्कता नहीं होती वैस्वहमी देवतुली होकर दूसरों को वर देने में सक्षम हो जाता है मा शैल पुत्री की पूजा कैसे करें? यह महत्पूर है सबसे पहले आप इस्नान करके पूजा की स्थान पर कलश की स्तापना करें इसके बाद मा शैल पुत्री की पृतिमा या चित्र को इस्नान कराएं फूल माला चड़ाएं, देशी घीका दीपक जलाएं, दूब बत्ति जलाएं और प्रसाद में मीठा रखें जदी मिठाई ना हो तो मिश्री का प्रयोग कर सकते हैं इसके बाद मा के सहस्त्र नाम का जाप करें मा शैल पुत्री बहुत ही करुणा और दया की प्रतिमूर्ती है आपके प्रेम और विश्वास और आस्तास के जरिये आप मा शायल पुत्री से अपनी मन वांचित कामना पूरी कर सकते हैं